अभी हाल ही में आप लोगों ने अग्निपथ योजना के बारे में सुना होगा, जो सेना में भर्ती होती है ना, तो उसी में आप देखिए अग्निपथ योजना लाई जा रही है। और इसके बारे में आज हम लोग विस्तार से बात करेंगे कि आखिर अब अग्निपथ योजना के तहत सेना में युवाओं की भर्ती किस तरह से होगी और कितने साल तक ये सेनाओं में ये युवा रह सकेंगे और कितनी इनकी सैलरी होगी और इन्हें चार साल बाद कहाँ भेजा जाएगा, क्या नौकरी से निकाल दिया जाएगा, फिर इनका क्या होगा। इस तरह के तमाम सवाल आपके मन में बने होंगे, उन सब के जवाब आपको आज की इस क्लास में मिल जाएंगे। और आप सभी जानते हैं कि जो आर्मी रहती है, सेना भर्ती रहती है, इसके लिए हमारे देश के युवा कितनी मेहनत करते हैं। और आप लोग अभी देखिए ग्राउंड जाके देखिए कहीं कितना पसीना बहाते रहते हैं। और आप देखिए इसमें आप सभी जानते हैं कि गरीब मीडियम परिवार के ही बच्चे भाग लेते हैं। और लंबे समय से आप देख रहे हैं कि हमारे देश में भर्ती, जो सेना भर्ती है वो भी रुकी हुई है, वरना आप देखिए समय समय पर होती रहती थी। युवा आंदोलन भी कर रहे हैं। देखिए आप सभी जानते हैं कि जब हमारे पड़ोसी पाकिस्तान हो, अफगानिस्तान हो, चाइना हो, नेपाल हो, भूटान हो, बांग्लादेश हो, म्यांमार हो, श्रीलंका हो, तो हमें आप देखते हैं कि सेना में सेना जवानों की ज़रूरत पड़ती है। हमें अपने देश की रक्षा के लिए जवानों की ज़रूरत पड़ती है। फिर चाहे आप लोग थल सेना की बात कर लीजिए, नौसेना की, जल सेना की बात कर लीजिए या वायु सेना की बात कर लीजिए। आप सभी जानते हैं कि अरब सागर से भी क्या आतंकी चले आते हैं हमारे भारत में। और यहाँ पाकिस्तान है तो आए दिन आप लोग सुनते रहते हैं आतंकी घटनाएं होती रहती हैं। चाइना भी आए दिन आप देखते हैं कि झड़प होती रहती है। लद्दाख को लेकर आप देखते हैं सीमा विवाद बना हुआ है, अरुणाचल प्रदेश को भी लेकर सीमा विवाद बना हुआ है। तो इसी को लेकर अग्निपथ योजना एक तरह से युवाओं को सेना में भर्ती को लेकर लाई गई है। आपको बता दूं कि जिनकी एज साढ़े सत्रह साल से इक्कीस साल की युवाओं को सेना में भर्ती किया जाएगा। जो अग्निपथ योजना है, स्कीम है, स्कीम है, इसके तहत आप देखेंगे आपके साढ़े सत्रह, सत्रह साल से लेकर इक्कीस साल की जो हमारे देश के युवा हैं वो इसमें भर्ती हो पाएंगे, सेना में जवान बन पाएंगे। और इन्हें दस हफ्ते से छः महीने तक की ट्रेनिंग दी जाएगी। जब आप देखिए कि फिजिकल वो टेस्ट सब आप देखिए पहले ही जैसा होगा, ये भी आप लोगों को याद रखना होगा। और इसमें आप सोचें कि कोई भी जाके भर्ती हो जाए, ऐसा नहीं होगा। आपको रनिंग करनी होगी, जो होता है नॉर्मल तरीके से आप सेना में भर्ती के लिए करते हैं।
और फिर आपकी ट्रेनिंग चलती है, आप सभी जानते हैं। इन जवानों को holographics night fire control system से लैस किया जाएगा और साथ ही हैंड हेल्ड टारगेट सिस्टम में सिस्टम भी जवानों के हाथ में दिए जाएंगे। और इस तरह से चुने गए कैंडिडेट जो भी होंगे अग्निवीर के तौर पर चार साल तक सेना में काम करते रहेंगे। और इन सैनिकों को जो भर्ती होंगे इन्हें आप लोग अग्निवीर कहेंगे। किस नाम से पुकारेंगे? अग्निवीर के नाम से पुकारेंगे। चार साल की सेवा के बाद अग्निवीर से सेना की नौकरी छोड़ देंगे। इसके बाद वे समाज में एक स्किल्ड नागरिक के तौर पर वे अनुशासित जीवन भी जी सकेंगे और मेरिट के आधार पर और सेना की जरूरत के हिसाब से पच्चीस फीसदी अग्निवीरों को रेगुलर कैडर में समायोजित कर लिया जाएगा। कहने का मतलब सीधा सा आप लोग समझिए, सौ बच्चे आप देखिए कि अग्निवीर बनते हैं, इस योजना के तहत शामिल होते हैं सेना में, उनमें से पचहत्तर बच्चों को चार साल बाद निकाल दिया जाएगा। पच्चीस को आप देखेंगे रेगुलर कैडर में समायोजित किया जाएगा। पच्चीस परसेंट बच्चों को या पच्चीस बच्चों को रेगुलर सेना में रखा जाएगा। ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, ठीक है। और इससे क्या रहेगा कि देखिए वहां सेना में जाकर अनुशासन, आप सभी जानते हैं कि सैनिकों का अनुशासन कितना अच्छा रहता है। तो इस तरह से आप देखेंगे ये होगा। और कितनी होगी इनकी सैलरी, तो आपको बता दूं कि अग्निपथ योजना के तहत सालाना सैलरी पैकेज चार दशमलव छिहत्तर लाख रुपए होगी और चौथे साल में यह सैलरी बढ़कर छः दशमलव आपकी बानवे लाख रुपए हो जाएगी। इसके अलावा रिस्क और हार्ड से पैकेज अलग से दिया जाएगा। सेना में चार साल की सेवा पूरी करने के बाद करीब ग्यारह दशमलव सात लाख रुपए का एक मुश्त ब्याज समेत दिया जाएगा और यह पैसा इनकम टैक्स के दायरे से बाहर होगा। और मुझे लगता है कि देखिए आप लोग सभी जानते हैं, कई लोग होंगे जैसो जो इस पर सवाल उठा रहे होंगे कि आप देखिए कि बच्चा कितना मेहनत करता है, आप देखिए कि पसीना बहाता है, उसके बाद उसे मालूम रहे कि चार साल के लिए वो भर्ती हो रहा है, तो वही आप सभी जानते हैं कि उसके मन में नकारात्मक छवि आएगी कि चार, केवल चार साल। लेकिन आप सभी जान रहे हैं कि बेरोजगारी कितनी बड़ी हुई है। और उसके बाद ऐसा भी माना जा रहा है कि जब चार साल तक जब आप लोग इस योजना के तहत सेना में भर्ती हो जाएंगे तो पच्चीस परसेंट जो भी उसमें से योग्य होंगे वो तो शामिल बने रहेंगे, पचहत्तर परसेंट निकाल दिए जाएंगे। लेकिन पचहत्तर परसेंट को आप देखिए कई और नौकरियों के नौकरियों के अवसर मिलेंगे, उन्हें वरीयता दी जाएगी। कंपनियों में आप देखिए नौकरी अगर मिलती है तो उन्हें सबसे पहले ध्यान में रखते हुए लिया जाएगा। तो ये भी बात हो रही है। और आप देखेंगे शहीद हुए अगर जवान तो क्या होगा, भगवान ऐसा ना करे, फिर भी अगर हो जाता है कोई, देखिए जो अग्निवीर है इस योजना के तहत सेना में भर्ती हुआ है, अगर वो शहीद हो जाता है देश के लिए Army chief general Manoj Pande ने बताया कि अगर इस सेवा के दौरान कोई जवान शहीद होता है तो उसके परिवार को पूरा इंश्योरेंस कवर मिलेगा। इसके अलावा शहीद के परिवार को सेवा निधि समेत लगभग एक करोड़ रुपए दिए जाएंगे। इसके अलावा शहीद की बची हुई सेवा की पूरी सैलरी भी परिवार को मिलेगी। और सेवा के दौरान अगर जवान दिव्यांग हो जाते हैं तो दिव्यांगता के प्रतिशत के हिसाब से करीब चवालीस लाख रुपए मिलेंगे। सेवा निधि के अलावा बची हुई सेवा काल की पूरी सैलरी भी जवान को दे दी जाएगी। तो आप देखिए कि उनका आगे का ख्याल भी रखा जा रहा है। युवाओं और टेक्नोलॉजी पर होगा जोर इसमें। राजनाथ सिंह ने, हमारे रक्षा मंत्री हैं, यूथफुल प्रोफाइल से यह फायदा होगा कि उन्हें नई नई टेक्नोलॉजी के लिए आसानी से ट्रेन किया जा सकेगा और उनके हेल्थ फिटनेस का लेवल भी बेहतर होगा। और अग्निपथ योजना के अंतर्गत एक यह प्रयास किया जा रहा है कि भारतीय सेनाओं का प्रोफाइल उतना यूथफुल हो जितना कि भारत में युवाओं का प्रोफाइल है, और इससे अर्थव्यवस्था को भी अच्छी ट्रेनिंग वाले लोगों लोग मिलेंगे और उत्पादकता बढ़ाने और जीडीपी की बढ़ोतरी में भी मदद मिलेगी। और एक और आपको मालूम होना चाहिए, इंडियन आर्मी की ओर से लेफ्टिनेंट जनरल अनिल पुरी ने बताया कि युवाओं को सेना में चार साल काम करने का मौका मिलेगा। इसके बाद उन्हें रिज्यूम बायोडाटा एकदम खास होगा और अपने एटीट्यूड स्किल और हमारे साथ बिताए गए समय की वजह से वे सबसे अलग होंगे और उन्हें सबसे पहले नौकरी मिलने के अन्य क्षेत्र में अवसर रहेंगे। ठीक है। और एक और लेफ्टिनेंट जनरल अनिल पुरी ने यह भी बताया कि अब अभी औसत आयु बत्तीस साल है और आने वाले समय में यह घटकर छब्बीस साल हो जाएगी। सेना को युवाओं से भरपूर टेक्नोलॉजी से युक्त तो आधुनिक आधुनिक बनाने के लिए बड़े बदलाव की जरूरत है ताकि युवाओं को भविष्य के सैनिक के रूप में तैयार किया जा सके। कई देशों में तो आप देखते हैं कि हर जो भी युवा रहता है उसे पहले कुछ साल सेना में अपनी सेवाएं देनी पड़ती हैं कि आगे कभी अगर मुसीबत आती है देश पर तो वो एक तरह से आगे आकर देश की सुरक्षा कर सकें। इससे सैनिकों को क्या लाभ होंगे और सरकार को क्या लाभ होगा इससे? सैनिकों को केंद्रीय सशक्त पुलिस बलों सहित कुल सरकारी नौकरियों की भर्ती में प्राथमिकता देने के साथ मौद्रिक भुगतान किया जाएगा। यानी कि आप देखिए कि आपके राज्य में अगर कोई पुलिस भर्ती निकलती है और भी कहीं कोई भर्ती निकलती है तो उसमें आप देखिए कि आपको प्राथमिकता दी जाएगी। चार साल नौकरी करने के बाद आएंगे तो आपकी उम्र कितनी हो जाएगी? अगर आप सोचिए कि बीस साल में हो जाते हैं, चौबीस हो जाएगी, समझ रहे हैं आप लोग? चौबीस साल में आप देखते हैं कि कई ऐसी भर्ती निकलती हैं जिसमें आपकी एज इतनी ले ली जाती है लगभग, तो उसमें आपको प्राथमिकता दी जाएगी। इसके अलावा इस योजना के तहत संलग्न लोगों को निजी क्षेत्र के तहत भी प्राथमिकता देने पर विचार किया जा रहा है। यानी कि आप सोचिए कि कोई कंपनी है तो उसमें भी इन लोगों को पहले एक तरह से वरीयता दी जाएगी, इन्हें भर्ती किया जाएगा। और सरकार को इससे क्या लाभ होगा? तो डो टूर ऑफ ड्यूटी योजना न केवल सैन्यकर्मियों की कमी के मुद्दे को हल करने में मदद मिलेगी, बल्कि यह वेतन वृद्धि और पेंशन के बोझ को भी कम करेगी। मूलतः टीओडी प्रस्ताव के अनुसार पेंशन और अन्य लाभों के साथ सत्रह साल की सेवा की समाप्ति के बाद एक जवान के कार्य की लागत में संभावित जीवन अवधि की बचत एक टीओडी जवान की तुलना में ग्यारह दशमलव पाँच करोड़ रुपए होगी। और वेतन और ग्रेच्युटी भुगतान में बचाए गए संचयी धन का उपयोग जरूरी सैन्य आधुनिकीकरण हेतु किया जा सकता है, क्योंकि अभी आप सभी जानते हैं कि जो एक भर्ती होता है सेना में नॉर्मल तरीके से होता है, उस पर ज़्यादा खर्च होता है, इनसे कम, इनमें इनसे इस तरह से अगर भर्ती होगी तो कम खर्च होगा इन पर। एक तरह से आप लोग समझ लीजिएगा, उदाहरण के लिए बता रहा हूँ। मान लीजिए कि एक सरकारी स्कूल रहता है और आप सभी जानते हैं कि नॉर्मल पचास पचास साठ हज़ार रुपये सैलरी होती है महीने की उसकी, उस टीचर की। और आपने देखा होगा कि अगर आप लोग प्राइवेट स्कूल चलवाते हैं तो दस पंद्रह हज़ार में बहुत बेहतर टीचर आपको मिल जाता है। तो अगर आप देखिए कि सरकार इस क्षेत्र में भी इस तरह का काम करने लगे, समझ रहे हैं आप लोग कि चार साल तक टीचर को रखेंगे उसके बाद हम निकाल देंगे, तो आप देखेंगे कि सरकार के ऊपर बोझ भी कम पड़ेगा। उसके बाद आप देखते हैं कि पेंशन भी देनी पड़ती है, वो पेंशन भी बचेगी। और आप देखिए कि आप वहाँ जितने में एक टीचर रख पा रहे हैं, यहाँ आप लोग उतने में चार टीचर रख पाएंगे उतने पैसे में। तो आप देखिए बेरोजगारी भी कम होगी, क्योंकि देश में बेरोजगारी कितनी बढ़ती जा रही है। और इन युवाओं को अगर हम लोगों ने देखिए कुछ नहीं उपलब्ध करवाया, रोजगार उपलब्ध नहीं करवाया, सही दिशा नहीं दिखा पाए, तो ये हमारे देश के लिए भी खतरा बन सकता है। तो यही बातें हैं, तो इसके बारे में याद रखिएगा। और आप में से अगर कोई है जाना चाह रहा है तो बिल्कुल जा सकता है, लेकिन मेहनत तब भी आप लोगों को करनी होगी, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। नॉर्मल तरीके से जो भर्ती होती है ना सेना में, वो तो आपको दौड़ मौड़ जो भी फिजिकल रहता है, टेस्ट रहता है, वो तो देना ही पड़ेगा, ये भी आप लोग क्लियर याद रखिएगा, ठीक है।